लीजिए सुनिए Vishwambharnath Sharma Koushik की लिखी कहानी, बुद्धि बल, मेरी यानी समीर गोस्वामी की आवाज़ में। कुछ लोगों की धारणा है कि एक सुशिक्षित तथा बुद्धिमान व्यक्ति प्रत्येक बात का तत्व समझने की क्षमता रखता है। उसे भले बुरे, सच्चे झूठे, ऊंच नीच इत्यादि सब का ज्ञान हो जाता है। कोई उसे धोखा नहीं दे सकता, कोई उसे ठग नहीं सकता, न कोई बेवकूफ़ बना सकता है। ऐसी धारणा रखने वालों में हमारे पंडित नवीन चंद्र भी हैं। पंडित जी ने M A L L B की डिग्री प्राप्त की है, साथ ही संस्कृत की शास्त्रीय परीक्षा भी पास है। ऐसी दशा में यदि पंडित जी अपने को एक बड़ा विद्वान तथा बुद्धिमान समझें तो इसमें आश्चर्य की क्या बात है। अन्य लोगों की भी यदि ऐसी धारणा हो तो वे बेचारे भी निर्दोष हैं, क्योंकि जिन बातों से, जिन योग्यताओं से आदमी विद्वान और बुद्धिमान समझा जाता है, वे सब पंडित जी में विद्यमान हैं। रात के नौ बजने का समय था। पंडित जी अपने घरेलू दफ्तर में बैठे हुए कुछ मुवक्किलों से बातें कर रहे थे। इसी समय उनके एक मित्र आ गए। इनका नाम कृष्ण कुमार था। ये भी सुशिक्षित व्यक्ति थे। कृष्ण कुमार का स्वागत करके पंडित जी ने मुस्कुराते हुए पूछा, कहिए आज देर क्यों हुई? आज देर इस कारण हो गई कि एक महात्मा के दर्शन करने चला गया था। अच्छा, कोई महात्मा आए हैं क्या? एक मुवक्किल बोल उठा। हाँ, एक स्वामी आए हैं। हम तो अभी गए नहीं, परंतु प्रशंसा सुनी है। कृष्ण कुमार ने कहा, मैं आज गया था। आदमी तो कुछ अच्छे मालूम पड़ते हैं, परंतु ठीक नहीं कहा जा सकता। कुछ दिन सत्संग हो तो पता चले। पंडित जी बड़े अभिमानपूर्वक बोले, मैं चलूँगा तो पहले ही दिन स्वामी जी का हुलिया समझ लूँगा। कृष्ण कुमार बोले, सुना है कि वेदांत के अच्छे ज्ञाता हैं। संस्कृत जानते हैं? नवीन चंद्र ने पूछा। हाँ, श्लोक व्लोक तो पढ़ते हैं। नवीन चंद्र हंसकर बोले, श्लोक पढ़ने से क्या होता है? श्लोक तो साधारण हिंदी पढ़ा लिखा भी बोल सकता है। उच्चारण से भी पता लगता है कि संस्कृत जानते होंगे। साधारण जानने वाले का उच्चारण भी शुद्ध हो सकता है। प्रश्न यह है कि संस्कृत के विद्वान हैं या नहीं? अब ये तो मैं बता नहीं सकता, मैं इतनी संस्कृत स्वयं नहीं जानता। आप चलें तो पता लगे। मुवक्किल बोल उठा, हाँ पंडित जी, आप देख आए, जब आप पास कर देंगे तब हम लोग भी जाएँगे। पंडित जी मुँह बनाकर बोले, अच्छा चला चलूँगा, वैसे तो मुझे इन साधु सन्यासियों पर अधिक श्रद्धा नहीं है। कृष्ण कुमार ने मुस्कुराते हुए पूछा, सन्यास तथा साधुता पर तो श्रद्धा है? हाँ, उससे क्यों ना होगी, वो तो शाश्वत धर्म है। यदि कोई सच्चा संन्यासी अथवा साधु है तो वो निश्चय ही श्रद्धेय तथा पूज्य है, परंतु ऐसे लोग मिलते कहाँ हैं? अच्छा तो कल चलिएगा? हाँ, चला चलूँगा। कल इतवार भी है, छुट्टी रहेगी। सवेरे चलोगे या शाम को? जब इच्छा हो।
दूसरे दिन पंडित नवीन चंद्र तथा कृष्ण कुमार स्वामी जी के पास पहुँचे। संध्या हो चुकी थी। गंगा तट पर फूस की एक बड़ी सी कुटिया में स्वामी जी विराजमान थे। स्वामी जी के कुछ भक्तगण जमा थे। स्वामी के साथ उनके दो शिष्य, एक ब्रह्मचारी इक्कीस तेईस वर्ष का बड़े बड़े केश, खूबसूरत शक्ल, भस्म लगाने से गौर वर्ण कुछ मलिन सा, ढीला लंबा चोलना पहने हुए। दूसरा चेला संन्यासी था। स्वामी जी वेदांत तथा पुराणों की घिसी पिटी बातें कह रहे थे। नवीन चंद्र बोले, के वेदांत ग्रंथा पठनीय? स्वामी जी मुस्कुराकर बोले, मुझे संस्कृत बोलने का अभ्यास नहीं है। मैं आपके प्रश्न का उत्तर हिंदी में देता हूँ। वेदांत में पठनीय ग्रंथ अनेक है। दस उपनिषद जिन पर आद्य शंकराचार्य का भाष्य है, ब्रह्मसूत्र, पंचदशी, गीता इत्यादि। वैसे तो अनेक ग्रंथ हैं, पर वे अन्य विद्वानों के लिखे हुए हैं और सब इन्हीं ग्रंथों पर आश्रित हैं, जिनके नाम मैंने बताए हैं। नवीन चंद्र कुछ प्रभावित होकर स्वामी का मुँह ताकते रहे। कुछ देर पश्चात उन्होंने कुछ प्रश्न और किए। उनका उत्तर भी स्वामी जी ने समुचित ही दिया। नवीन चंद्र मौन होकर स्वामी जी का उपदेश सुनने लगे। एक उपदेश देते देते सन्यास का प्रसंग आ गया। सन्यास का सच्चा रूप समझाकर स्वामी जी बोले, आप लोग ग्रस्त हैं, एक बात समझ लीजिए, यदि इसके अनुसार चलिएगा तो कभी धोखा न खाइएगा। नवीन चंद्र बोल उठे, हाँ महाराज, इसकी तो बड़ी आवश्यकता है, अच्छे बुरे संन्यासी की पहचान ही नहीं होती। ये कहावत है कि पिसी दवा और मुंडा योगी, इनकी असलियत का पता नहीं चलता। स्वामी जी मुस्कुराकर बोले, स्वामी जी की मुस्कान में बड़ी मधुरता थी। <laughs> ये ठीक है, आजकल ऐसे संन्यासी अधिक हैं, कुछ थोड़े श्लोक गीता के रट लिए, कुछ चाणक्य नीति के तथा कुछ इधर उधर के, बस संन्यासी हो गए। आजकल संस्कृत का प्रचार कम होने के कारण बहुत कम लोग संस्कृत के ज्ञाता हैं। ऐसों के सामने जहाँ इन सन्यासियों ने दो चार श्लोक पढ़े, बस वे समझते हैं कि स्वामी जी बड़े विद्वान हैं। अस्तु, आप ये याद रखिए, एक तो संन्यासी को कभी पैसा मत दीजिए, भोजन करा दीजिए, चाहे जैसा संन्यासी या साधु हो। जो संन्यासी पैसा मांगे उसे संन्यासी न समझिए। दूसरी बात यह है कि जो संन्यासी गृहस्थों के घर में टिकता हो अथवा उनके घर में बहुत आता जाता हो, उसे भी संन्यासी न समझिए। तीसरे, जो संन्यासी ऐसे कार्यों में सहयोग देता हो जो संसार के प्रपंच में फंसाने वाले हैं, उन्हें भी संन्यासी न समझिए। संन्यासी प्रपंच से बचता है, उसमें योग नहीं देता। बस ये तीन बातें याद रखिए। बड़ी उत्तम बातें हैं, नवीन चंद्र ने कहा। एक बात और याद रखिए, जो संन्यासी अधिक गृहस्थों को, विशेषतः धनिक गृहस्थों को शिष्य बनाता हो, उसे भी संदेह की दृष्टि से देखिए। उत्तम संन्यासी बड़ी कठिनता से किसी को शिष्य बनाता है, यदि बनाता भी है तो पूर्ण विरक्त को। ठीक है महाराज, नवीन चंद्र हाथ जोड़कर बोले। वैसे अन्य परीक्षाएँ भी है, पर आप गृहस्थों के लिए इतनी ही यथेष्ट हैं। आजकल तो गली गली संन्यासी फिरते हैं, कृष्ण कुमार बोले।
इनमें अधिकांश बाल बच्चेदार गृहस्थ हैं। इनका व्यवसाय ही ये है। जब तक अपने घर में रहते हैं, तब तक गृहस्थों की तरह रहते हैं। जब कमाने निकलते हैं, तब संन्यासी बन जाते हैं। ये अपने पुत्रों को भी यही शिक्षा देते हैं। उन्हें कुछ श्लोक रटवा देते हैं और बात करने का ढंग सिखा देते हैं। जब तक अल्पवयस्क रहते हैं, तब तक इन्हें ब्रह्मचारी बनाकर साथ रखते हैं। जब यथेष्ट वयस्क हो जाते हैं, तब खोपड़ी घुटवा देते हैं। ये लोग रहते कहाँ हैं महाराज? देहातों में रहते हैं। किसी जगह दस घर हैं, किसी जगह पंद्रह। संसार है। उदर निमित्त बहुधृत वेश। हाँ, यही बात है महाराज। नवीन चंद्र कुछ देर और बैठे। इसके पश्चात स्वामी जी से विदा मांग कर चल दिए। नवीन चंद्र कुछ दिन में स्वामी जी के इतने भक्त हो गए कि उन्हें साष्टांग प्रणाम करने लगे। उनके लिए फल फूल ले जाते थे। स्वामी जी दो चार फल अपने पास रखकर शेष उपस्थित लोगों में बांट देते थे। एक दिन नवीन चंद्र ने प्रार्थना की, महाराज, एक दिन हमारे घर भिक्षा कीजिए। स्वामी जी बोले, हम तो कहीं भिक्षा करने बहुत ही कम जाते हैं। यहीं ये ब्रह्मचारी मधुकरियाँ डाल लेता है, बस। आप लोगों के यहाँ षटरस व्यंजन होते हैं, वे हम सन्यासियों के लिए वर्जित हैं। संन्यासी को तो केवल रूखा सूखा तथा निस्वाद भोजन चाहिए। आप जैसी भिक्षा करना चाहेंगे वैसी बनवा दी जाएगी, परंतु ये एक बार भिक्षा अवश्य कीजिए। हमारे घर के लोग भी आपके दर्शनों के बड़े इच्छुक हैं। स्वामी जी हंसकर बोले, ऐसा? अच्छा एक दिन कर लेंगे, परंतु केवल रोटी और एक साग, बस, ऐसा ही हो जाएगा। अंत में एक दिन स्वामी जी अपने शिष्यों सहित नवीन चंद्र के यहाँ भिक्षा करने गए। उसके बाद भी दो तीन बार और गए। नवीन चंद्र तथा उनकी पत्नी स्वामी जी के अनन्य भक्त हो गए। एक दिन नवीन चंद्र स्वामी जी से बोले, महाराज, मुझे भी अपना शिष्य बना लीजिए। महाराज हंसकर बोले अच्छा शिष्य बनने की इच्छा है। आध्यात्मिकता की ओर तुम्हारी प्रवृत्ति तो है। बड़ी इच्छा है महाराज, परंतु कोई सदगुरु नहीं मिलता था। अब प्रारब्ध की अनुकूलता से आप मिल गए हैं, अतः अब मैं आपसे दीक्षा लेना चाहता हूँ। खूब सोच विचार लो, ये मार्ग बड़ा कठिन है। मैंने खूब सोच लिया, उसके पश्चात ही आपसे निवेदन किया है। अच्छा जैसी तुम्हारी इच्छा, तुम सत्पात्र हो, इस कारण तुम्हें शिष्य बनाने में कोई आपत्ति नहीं। ये निश्चय हो जाने पर एक दिन नवीन चंद्र तथा उनकी पत्नी ने स्वामी जी से दीक्षा ले ली। एक दिन स्वामी जी नवीन चंद्र से बोले, ये गरीब ब्राह्मण की कन्या का विवाह करना है, बड़ा साधु आदमी है, मेरे पिंड पड़ गया है, मेरी समझ में नहीं आता है कि क्या कहूँ, कितना रुपया लेगा? पांच सौ कहता है। हाँ, इससे कम क्या लगेगा? अच्छी बात है, हो जाएगा प्रबंध। बताओ, मैं संन्यासी आदमी, रुपया कहाँ से लाऊं? पर वो ये बात समझता ही नहीं।
तो क्या चिंता है महाराज, हमारे पास जो है वो भी तो आपका ही है, कल रुपया आ जाएगा। दूसरे दिन नवीन चंद्र पांच सौ रुपये लेकर स्वामी जी के पास पहुँचे। स्वामी जी ने ब्रह्मचारी से कहा, लो ये रुपये लो, एक ब्राह्मण आएगा उसे दे देना। ब्रह्मचारी ने रुपये ले लिए। नवीन चंद्र ने यह भी न पूछा कि वो बुढ़ा ब्राह्मण कौन है और कहाँ रहता है। इसके पश्चात एक सप्ताह व्यतीत हो गया। एक दिन प्रातः कृष्ण कुमार घबराए हुए आए और बोले, आपके गुरुजी गिरफ़्तार कर लिए गए। नवीन चंद्र बोल उठे, क्या बकते हो? बिल्कुल ठीक कह रहा हूँ। स्वामी जी एक औरत भगा लाए हैं, उनके नाम वारंट था, आज पुलिस ने धर लिया। और वो स्त्री? ब्रह्मचारी ही वो स्त्री निकला। स्वामी जी उसे ब्रह्मचारी बनाकर साथ लिए हुए थे। नवीन चंद्र स्तब्ध रह गए। कृष्णचंद्र बोले, अब आप जैसा आदमी धोखा खा गया, तब दूसरों की क्या गिनती? अब तो आपको मानना पड़ेगा कि आप सब बातों का तथ्य केवल अपनी बुद्धि के बल से नहीं जान सकते। नवीन चंद्र मौन होकर सोचते रहे। तत्पश्चात कुछ झेंपते हुए बोले, वाकई बड़ा गहरा धोखा खा गए। इसका पश्चाताप जीवन भर रहेगा। वास्तव में प्रत्येक बात में बुद्धि काम नहीं देती। कृष्णचंद्र बोले, मैंने देखा है, जो लोग अन्य बातों में बड़े बुद्धिमान होते हैं, वे किसी विषय में इतने बुद्धू होते हैं कि देखकर आश्चर्य होता है। नवीन चंद्र बोले, ठीक कहते हो। अभी आप सुन रहे थे Vishwambharnath Sharma Koushik की लिखी कहानी बुद्धि बल, मेरी यानी समीर गोस्वामी की आवाज़ में।